हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Mithun study centre में और मैं हूं मिथुन रॉय। साथियों, आज हम लोग बात करने वाले हैं फर्स्ट चैप्टर हमारा जो हिस्ट्री का है क्लास टेंथ में, उसमें हम लोग जितना भी सब्जेक्टिव में इंपॉर्टेंट प्रश्न होगा उसको हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। तो आप लोग यदि आए हो इस वीडियो पे तो वीडियो को पूरी अंत तक देख कर ही जाना। तो चलिए हम बढ़ते हैं क्वेश्चन की और पहली क्वेश्चन कहती है, विनया कांग्रेस यानी सम्मेलन, विनया कांग्रेस में फ्रांस में किस राजवंश की पुनः स्थापना की गई थी? यानी विनया कांग्रेस में, विनया कांग्रेस फ्रांस में था तो फ्रांस में किस राजवंश की पुनः स्थापना की गई थी? तो आपका आंसर क्या होगा? तो आंसर होगा विनया कांग्रेस अठारह सौ पंद्रह द्वारा, अठारह सौ पंद्रह द्वारा फ्रांस में बूबो, बूबो, ठीक है, बूधे लिखा गया है बल्कि बूबो होता है, तो बूबो राजवंश का क्या हुआ था, पुनः स्थापना किया गया था। तो बूबो में लिख दे रहा हूँ इस प्रकार से, बुर्बो राजवंश का क्या होता है, स्थापना किया गया था, ठीक है। तो आप लोग याद रखना, ये सवाल पूछता है, काफ़ी बार पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट सवाल है, तो इसको आप लोग इंपॉर्टेंट करके नोट कर लेना। तो क्या आंसर हमारा हो जाएगा, विनय कांग्रेस अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में फ्रांस में बुर्बो राजवंश का पुनः स्थापना की गई थी, ठीक है। तो हमारी पहली क्वेश्चन हो गई। अब बढ़ते हैं हम लोग अगली नंबर क्वेश्चन की और अगली क्वेश्चन है हमारी दो नंबर। दो नंबर सवाल कहता है मेटरनिख कौन था? पहला ये सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो इसको आप लोग इंपॉर्टेंट करके जरूर नोट करना। पूछता है सवाल, कहता है मेटरनिख कौन था, या डायरेक्ट इसी प्रकार से पूछता है। दो नंबर सवाल में मेटरनिख कौन था, या और भी बढ़ाकर पूछ सकता है आपको, आपको कह सकता है यूरोपीय इतिहास में वह क्यों विख्यात है। सिंपल सी क्वेश्चन है, मेटरनिख कौन था हमें वो बताना है, और बताना है कि यूरोप में, यूरोप के इतिहास में मेटरनिख क्यों विख्यात हुए हैं। तो चलिए हम लोग बिना टाइम गवाए देखते हैं आंसर को। तो देखिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, तो आंसर सिंपल सी है, मेटरनिख ऑस्ट्रिया का क्या था, चांसलर था। आप लोग याद रखना, ऑब्जेक्टिव में भी पूछता था, पूछता है कि मेटरनिख ऑस्ट्रिया का क्या था, तो चांसलर, ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप में भी पूछ देता है। तो हम बढ़ते हैं क्वेश्चन को। मेटरनिख एक क्या था, ऑस्ट्रिया का चांसलर था, ये आपका क्लियर हो चुका है। अब आगे देखिए, वह घोर प्रतिक्रियावादी, चूंकि क्रांति एवं संदेशों का कट्टर विरोधी एवं पुरातन व्यवस्था बनाए रखने में रखने का समर्थक था। सिंपल सी है कि मेटरनिख ऑस्ट्रिया का चांसलर था। उसके बाद है वह मेटरनिख जो था ना, वो घोर क्रांति क्या है, प्रतिक्रियावादी था, साथ में क्रांतिवादी था, और संदेशों को कट्टर विरोधी एवं कट्टर विरोधी का होता है कि कितना भी दुश्मन क्यों ना हो, दुश्मन के दुश्मन के पास जाता था, अपना ही जो होता था देश का सब बा, बात जो गुप्त चल रहा था चलता था, मतलब कि मान लो जैसे युद्ध होने वाला है तो वो बात भी जाकर क्या करता था मेटरनिख ना बता देता था दूसरे को, ठीक है, आतंकवादी को कह सकते हो। वह पुरातन व्यवस्था को बनाए रखने का समर्थक था, ठीक है। उसने जिस, उसके बाद आप लोग समझना, उसका जिस पर व्यवस्था यूरोप में स्थापित की है उसे मेटरनिख व्यवस्था कहा जाता है। देखिए उस क्या क्या मेटरनिख ने जिस व्यवस्था को यूरोप में स्थापित किया था उसी को हम लोग मेटरनिख की व्यवस्था कहते हैं। आपको पूछ सकता है ऑब्जेक्टिव में कह सकता है मेटरनिख ने जिस व्यवस्था को यूरोप में स्थापित किया था उसे क्या कहते हैं, तो याद रखना मेटरनिख की व्यवस्था, ठीक है। ऑब्जेक्टिव में ये भी सवाल आ जाता है कभी कभी। आप चलिए अगली आगे देखते हैं, अपनी इसी व्यवस्था के कारण यूरोपीय इतिहास में विख्यात है, यानी यही सब कारण से जो है ना कौन तो मेटरनिक ऑस्ट्रिया में क्या हुआ, इतिहास बन गया। तो हमारा ये था दो नंबर सवाल कंप्लीट हो चुका है। और दो नंबर सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है और यह सवाल हर एक साल पूछा जाता है, ठीक है। आप लोग देख लेना जाके, यदि आपके पास बीबीडी होगा तो उसमें आप लोग मिला लेना, या आपके पास क्वेश्चन भी, क्वेश्चन बैंक भी होना उसमें भी आप लोग मिला सकते हो, या क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जा चुका है और मॉडल, मॉडल पेपर आएगा तो उसमें भी आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगली नंबर सवाल की ओर। देखिए तीन नंबर सवाल क्या कहता है, कहता है लोह एवं रक्त नीति क्या थी। लोह एवं रक्त नीति मतलब कि रोहा, लोहा आप लोग जिसे कहते हो, लोहा पर जो रक्त चढ़ाया जाता है ना उसी को हम लोग रो, रोह एवं रक्त नीति कहते हैं, ठीक है। तो लोहा पर जैसे कि मान लो गेट है तो गेट पे हम लोग पेंट चढ़ाते हैं ना, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, रोह की नीति। तो सिंपल सी क्वेश्चन है हमारी, रोह एवं रक्त नीति क्या थी। तो आंसर जो होगा हमारा होगा रोह एवं रक्त नीति का प्रतिपादन बिस्मार्क ने किया था, ठीक है, बिस्मार्क ने किया था। इस नीति के अनुसार सैन्य शक्ति की सहायता से पूरे जर्मन प्रदेश में प्रदेश का एकीकरण करना था। सिंपल सी क्वेश्चन है कि बिस्मार्क जो था ना वही क्या किया, रोह एवं रक्त नीति का प्रतिपादन किया था। और उसने क्या किया, इस नीति के अनुसार वो सैन्य शक्ति यानी कि आर्मी जिसे आप अग्निवीर कहा जाता है, तो यानी अग्निवीर की क्या की, अग्निवीर की सहायता से वह पूरे जर्मन देश पर, ठीक है, पूरे जर्मन प्रदेश का एकीकरण करना चाहता था, ठीक है। तो आप लोग याद रखना, पूछ सकता है कि बिस्मार्क किस देश को, किस देश का एकीकरण करना चाहता था, तो याद रखना ऑब्जेक्टिव में पूछता है जर्मन देश का, ठीक है, जर्मन प्रदेश का। और ये भी पूछेगा ऑब्जेक्टिव में रो एवं रक्त नीति का अवलंबन किसने किया था, तो किसने किया, बिस्मार्क ने। ऑब्जेक्टिव टाइप की क्वेश्चन यहाँ से हमारा बनते जाता है, तो आप लोग सुनते जाना और समझना ताकि आपको बोर्ड एग्जाम में किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो और एक भी क्वेश्चन ना छूटे। अब चलिए हम लोग बढ़ते हैं चौथे नंबर सवाल की ओर। ये सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है तो इसको इंपॉर्टेंट करके आप लोग नोट कर लेना। ये सवाल निश्चित है पूछेगा ही, ठीक है। पूछता है राष्ट्रवाद क्या है, तो राष्ट्रवाद क्या है, तो सिंपल से हम लोग देखते हैं राष्ट्रवाद क्या है। तो देखिए सामान्य अर्थों में राष्ट्रवाद का अर्थ अपने राष्ट्र के प्रति सोच और लगाव की भावना विकास करना है। तो सिंपल सी बात है, आप लोग याद रख सकते हो। देखियो देखो आप लोग इतना भी लिख दोगे ना बोर्ड में तो आपको पूरा नंबर दो नंबर मिल जाएगा, इतना भी जितना मैं अभी यहाँ पे गैप किया हूँ और पेन इंटरवल में। तो देखना सामान्य अर्थों में राष्ट्रवाद का अर्थ जो होता है ना वह होता है राष्ट्र के प्रति अपनी सोच और लगाव की भावना को विकास के प्रति लगाए रखना, यानी अपने देश के लिए विकास की भावना जो रखता है उसी को हम लोग राष्ट्रवाद कहते हैं। उसके आगे आप लिख सकते हो, चाहोगे तो लिख सकते हो, नहीं भी लिख सकते हो, लेकिन इतना मैंने बताया ना, इतना लिख दोगे तो दो नंबर मिल जाएगा। आप चलिए दूसरे अर्थों में भी हम समझ सकते हैं। दूसरे अर्थों में राष्ट्रवाद एक ऐसी भावना है जो किसी विशेष भौगोलिक, सांस्कृतिक या सामाजिक परिवेश में रहने वाले लोगों की लोगों की वाहक बनती है। सिंपल सी है, देखिए मैंने बताया ना दो इसमें मतलब बहुत सारा राष्ट्रवाद का परिभाषा होता तो होता है तो लेकिन आप एक ये परिभाषा याद रख सकते हो, सिंपल सी है।
समान अर्थों में राष्ट्रवाद का अर्थ होता है अपने देश के प्रति, अपने राष्ट्र के प्रति लगाव और भावना का विकास करना। उसके बाद यहाँ से एक और परिभाषा बन जाता है, यहाँ तक वो बनता है। दूसरे अर्थों में राष्ट्रवाद का जो अर्थ होगा, ऐसी भावना, ए राष्ट्रवाद के प्रति एक ऐसी भावना जो किसी विशेष भौगोलिक, सांस्कृतिक, सामाजिक परिवेश में रहने वाले लोगों की एकता को वाहक बनाती है, यानी वाहक बनाकर रखती है, साथ में मिलजुल कर रखती है। तो सिंपल सी हम ये लिख सकते हैं, कोई भी एक लिख सकते हैं, यहाँ से यहाँ लिख सकते हैं या यहाँ से यहाँ लिख सकते हैं, तो हमें दो नंबर निश्चित है मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इस प्रकार से याद रखना और काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, आप लोग स्क्रीनशॉट भी हो सके तो मान लेना। अब चलिए हम लोग देखते हैं, छोटा छोटा क्वेश्चन भी इसमें है और टफ क्वेश्चन भी आएगा तो उसको भी हम समझा देंगे आपको। देखिए, जर्मन राइन महासंघ की स्थापना किसने की थी? जर्मन राइन महासंघ की स्थापना किसने किया था? यानी जर्मन राइन जो है इसकी, इसको, इसकी स्थापना किसने किया था? तो सिंपल सी है, जर्मन राइन महासंघ की स्थापना नेपोलियन ने किया था। ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, पूछता है, लेकिन दो नंबर सवाल में भी कभी-कभी पूछ दिया जाता है, पूछ दिया जाता है कि जर्मन राइन महासंघ किस, महासंघ की स्थापना किसने किया था? तो सिंपल सी याद रखना, नेपोलियन किया था। नेपोलियन, नेपोलियन बोनापार्ट नहीं याद रखना है, सिंपल से नेपोलियन ने किया था, ठीक है। तो यहाँ से भी आपका दो नंबर बन जाता है और यह सवाल पूछा भी जाता है, काफ़ी बार पूछा गया। अब चलिए, अब हम लोग, हम लोग जो क्वेश्चन को देख रहे हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, ये सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो इसको आप लोग जरूर देखना अच्छी तरीके से। ये वीवीआई करके आप लोग नोट करते जाना। मैं जितना भी ये इस वीडियो में क्वेश्चन लाया ना सभी वीवीआई क्वेश्चन और पूछता है, निश्चित है, नहीं पूछे ना तो आप लोग कमेंट में जरूर बताना, जरूर कभी भी बताना। और मेरा नंबर भी हमेशा मैं आपको नंबर देता रहता हूँ। तो देखिए ये हमारा नंबर है 6009698095, इस पर कॉन्टैक्ट करके आप मुझे बोल सकते हो। और यदि हमारे ग्रुप में अभी तक आप लोग ज्वाइन नहीं होते, जल्दी से आप लोग मैसेज करें, आपको ग्रुप में ज्वाइन कर दिया जाएगा, ठीक है। वहाँ पर आपको फ्री में नोट्स भी प्रोवाइड किया जाता है। तो चलिए, हमारा क्वेश्चन था मेटरनिक युग क्या है, तो मेटरनिक युग क्या होगा, तो हम लोग ऊपर पहले क्वेश्चन को करते हैं और तब समझेंगे, ठीक है। मेटरनिक युग क्या था, तो सिंपल से हम लोग समझेंगे। देखिए, मेटरनिक ऑस्ट्रिया का चांसलर था, सिंपल से आप लोग याद रखना। पूछता है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में मेटरनिक ऑस्ट्रिया का क्या था, तो चांसलर था, ये आप लोग याद रखना। और हमारा है विनया कांग्रेस सम्मेलन द्वारा यूरोप में नेपोलियन युग का अंत हुआ। देखिए, जब विनया कांग्रेस सम्मेलन हुआ था ना, तो उसी दौरान यूरोप में नेपोलियन का युग जो था, नेपोलियन का राज जो चलता था, वो अंत हो गया था उसका, ठीक है। उसके बाद और हम लिख सकते हैं मेटरनिक युग की शुरुआत हुई थी। जैसे ही विनया कांग्रेस सम्मेलन द्वारा यूरोप में नेपोलियन बोनापार्ट समाप्त हुआ था, उसी के दौरान क्या हुआ, मेटरनिक का युग भी वहाँ शुरू हो गया था। कहाँ, तो ऑस्ट्रिया में, ठीक है। उसके बाद आप लोगों का यहाँ तक क्लियर है, आप लोग आगे समझना, ठीक है, आप लोग आगे समझना। मेटरनिक घोर प्रतिक्रियावादी था, मैंने क्वेश्चन दो नंबर में बताया था, ये उसी पर सवाल है लेकिन अलग अलग टाइप से पूछता है, ठीक है। तो मेटरनिक घोर क्या था, प्रतिक्रियावादी था तथा राष्ट्र एवं राष्ट्रवाद एवं गणतंत्र का विरोधी था। मैंने बताया था ना कि वो अपने देश ऑस्ट्रिया का ही बुराई करता था और जो आतंकवादी होते थे उनको गुप्त समाचार भी पहुंचाते थे अपने देश का ही, ठीक है। तो वह क्या था, राष्ट्रवाद एवं गणतंत्र का विरोधी था। उसके बाद याद रखना अठारह सौ अड़तालीस की क्रांति द्वारा मेटरनिख का युग समाप्ति हो गया था। जैसे ही अठारह सौ अड़तालीस की क्रांति हुई थी, अठारह सौ अड़तालीस की क्रांति को हम लोग क्या करते हैं तो फरवरी की क्रांति कहते हैं। तो जैसे ही वह समाप्त हुआ तो मेटरनिख का मेटरनिख का युग जो था ना वह समाप्त हो गया। तो ये हमारा था छः नंबर सवाल और काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल होता है, तो इसको आप लोग ध्यान से देख लेना, ठीक है। तो सिंपल सी सवाल मैंने समझा दिया, आप लोग समझ गए होंगे, स्क्रीनशॉट भी आप लोग हो सके तो मार लेना, ठीक है। आप चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगली क्वेश्चन की ओर। अगली क्वेश्चन कहता है चार्टिस्ट आंदोलन किस देश में हुआ था? चार्टिस्ट आंदोलन किस देश में हुआ था? तो चलिए हम लोग बिना टाइम गवाए हुए बढ़ते हैं आंसर की ओर। तो सिंपल सी है, चार्टिस्ट आंदोलन इंग्लैंड में हुआ था। कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में। ये सवाल काफ़ी बार पूछा जाता है, काफ़ी टफ है सवाल, सिंपल है सवाल लेकिन पूछता है दो नंबर के सवाल में। यह सवाल शायद 2022 के बोर्ड एग्जाम में भी पूछा जा चुका है, आप लोग देखना। यदि आपके पास क्वेश्चन बैंक कुछ भी हो आप लोग उल्टा के एक बार जरूर देख लेना, ठीक है। तो याद रखना चार्टिस्ट आंदोलन कहाँ हुआ था? तो इंग्लैंड में हुआ था। अरे दो नंबर में ना पूछे तो ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछे जरूर पूछेगा, ठीक है। तो आप लोग ये भी याद रख सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगली क्वेश्चन की ओर। आप आप और आप लोग कमेंट करते जाना कि आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आ रहा है या नहीं, ठीक है। आप लोग कमेंट जरूर करना। चलिए आठ नंबर सवाल को देखते हैं। जर्मनी के एकीकरण की बाधाएं क्या थी, हमें वो बताना है, ठीक है। जर्मनी की एकीकरण की क्या बाधाएं थी, तो बाधाएं हमें सिंपल सी बताना है। तो चलिए हम लोग बाधाएं बताते हैं। तो चलिए बाधाएं बताने से पहले आप लोग इस प्रकार से जरूर लिखना, ठीक है। मैं जैसे यहाँ पर लिखा हूँ वैसे ही आप लोगों को लिखना है। उत्तर लिख के लिखना है क्या, तो लिखना है जर्मनी के एकीकरण में निम्नलिखित प्रमुख बाधाएं थी। इस प्रकार से लिखोगे ना तो आपको नंबर पूरा में पूरा दे देगा, देखिए। और यह सवाल जो अभी मैं बता रहा हूँ यह पाँच नंबर का सवाल पूछता है, पाँच नंबर नहीं पूछता है, करीब ये चार नंबर से तीन नंबर में पूछ देगा, चार नहीं तो तीन नंबर में निश्चित है कि पूछेगा, तो आप लोग याद रखना, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं और आगे आंसर आंसर क्या क्या होगा। तो जर्मनी के एकीकरण की निम्नलिखित प्रमुख बाधाएं थी, इस प्रकार से लिख लोगे। उसके बाद लिखना है पहला में आपको क्या, तो पहला दे देना लगभग 300 छोटे बड़े राज्य थे, ठीक है। देखिए जर्मनी का एकीकरण जो हो रहा था ना, तो एकीकरण का मुख्य कारण क्या था कि जर्मनी देश में करीब 300 छोटे बड़े राज्य थे। आप समझ सकते हो 300, हमारे भारत में करीब कितना है तो बावन करीब राज्य है और राज्य और आप कह सकते हो केंद्र शासित प्रदेश मिलाकर पुरता है करीब, ठीक है। तो आप सोचो यार 300 है तो 300 रहेगा तो राज्य को अलग करना ही ना पड़ेगा। राज्य था उसमें भी, राज्य राज्य बहुत बड़ा बड़ा होता है, बिहार जैसे हो गया, ऐसे ऐसे राज्य था 300, सोचो छोटे बड़े, तो क्यों नहीं इसको एकीकरण किया जाएगा। तो यही कारण था पहला। और दूसरा कारण समझना आप लोग, इन राज्यों में व्याप्त राजनीतिक एवं सामाजिक तथा धार्मिक विषमताएं थी। सिंपल से कि जर्मनी जब एकीकरण एकीकरण जर्मनी के एकीकरण से पहले यहाँ क्या होता था कि वहाँ राजनीतिक था, ठीक है, वहाँ उस राज्य में राजनीतिक और सामाजिक तथा धार्मिक विषमताएं था। विषमताएं का मतलब कि वहाँ पर राजनीतिक और सामाजिक साथ में धार्मिक जो स्थान थे सभी जगह क्या होता था तो वहाँ पर गलत काम किया जाता था, गलत तरीके से वहाँ पर काम होता था। तो सिंपल सी ये हमारी दो नंबर पॉइंट है, आप लोगों को समझ में आया या नहीं आप लोग कमेंट करते जाना, ठीक है, और समझना। आप चलिए हम लोग पॉइंट नंबर तीन की ओर बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर तीन है राष्ट्रवाद की भावना का अभाव था। मतलब कि कोई भी वहाँ का जो व्यक्ति था ना वो अपने देश के प्रति यानी जर्मनी के प्रति राष्ट्रवाद नहीं रखता था, ठीक है।
तो सिंपल से हमारा ये तीन नंबर पॉइंट है, ये भी समाप्त हो गया। अब चलिए चार नंबर पॉइंट को समझिए आप लोग। ऑस्ट्रिया का हस्तक्षेप तथा ऑस्ट्रेलिया का हस्तक्षेप था, यानी ऑस्ट्रिया पर ना बहुत सारे जो आतंकी हो आते थे अलग अलग देश के, वो सभी क्या करता था, वहाँ पर बस जाते थे ऑस्ट्रिया में, ठीक है, और अपना अपना घर बना लेते, ठीक है। तो ये एक कारण था ऑस्ट्रिया का हस्त, मतलब ऑस्ट्रिया का हस्तक्षेप का मतलब क्या हुआ कि एक ही जब जर्मनी में ऑस्ट्रिया का जितना भी आतंकवादी था वो सभी आकर क्या करता था, बस जाता था गाँव बना बनाकर, छोटा छोटा राज, छोटा छोटा शहर बनाकर, ठीक है। तो ये भी एक कारण था। और एक कारण हमारा पाँच नंबर है मेटरनिक के, मेटरनिक की प्रियवादी नीति, यानी मेटरनिक अपने देश के प्रति क्या करता था, वह गलत काम करता था। वह अपने देश के प्रति जितनी भी राष्ट्र के प्रति भावना होती वो नहीं, एकदम विषमताएं भावना थी। वो देश को क्या करता था, वह ऑस्ट्रेलिया के जितने भी चांसलर था उन सभी को ये इसके बारे में बताता था और अपने देश को क्या करता था, नीचे झुकाने का काम करता था। तो ये हमारे थी कितने नंबर क्वेश्चन, तो ये थी हमारी आठ नंबर क्वेश्चन। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और काफ़ी इंपॉर्टेंट और टफ क्वेश्चन है, ये पूछता है सवाल। ये सवाल आपको मैं निश्चित करता हूँ तीन नंबर में जरूर पूछेगा, निश्चित है पूछ लेगा। तो आप लोग इसको नोट कर लो, स्क्रीनशॉट मार लो आप लोग, ठीक है, स्क्रीनशॉट मार लो, नोट कर लेना कॉपी में। आप चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगली क्वेश्चन की ओर। अगली क्वेश्चन है नौ नंबर। नौ नंबर सवाल क्या कहता है, तो आप लोग ध्यान से सुनना। सवाल कहता है, देखो सुनोगे तो समझ में आएगा, ऐसे तो आप लोग रट्टा मारते रह, रह जाओगे, याद नहीं होगा। मैं जैसे बोलता हूँ इस तरीके से सुन लोगे ना तो आपको याद हो जाएगा, तो आपको याद करने का जरूरत ही नहीं पड़ेगा, एक दो बार देख लोगे तो समझ आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं नौ नंबर सवाल कहता है, अंतस्थ लेनन में ने राष्ट्रवाद को किस रूप में परिभाषित किया, यानी अंतस्थ लेनन एक ये क्या थे, तो दार्शनिक थे, ठीक है, दार्शनिक थे। तो ये राष्ट्रवाद को किस, राष्ट्रवाद को किस रूप में परिभाषित किया है, ठीक है, राष्ट्रवाद को। तो हम लोग सिंपल सी इससे जानते हैं राष्ट्रवाद को किस प्रकार से परिभाषित इन्होंने किया। तो देखिए फ्रांसीसी दार्शनिक अल्टन अंटस्ट लेनन ने 19वीं शताब्दी में राष्ट्रवाद की व्याख्या की। राष्ट्रवाद की परिभाषा मैंने ऊपर बताया था आप लोगों को, ठीक है। अपने देश के प्रति अच्छी भावना रखना चाहिए, उसी को हम लोग राष्ट्रवाद कहते हैं, ठीक है। तो वही बात है, तो वही वो ये है क्या थे अंतस्थ लेनन जी ने जी है, यही क्या किए थे, राष्ट्रवाद की जो परिभाषा थी ना इसको स्पष्ट किया था। लेकिन बहुत सारा परिभाषा बना, लेकिन इनका परिभाषा सबसे टफ था और इनका परिभाषा चलता है। अभी हम लोग इन्हीं की परिभाषा को लिखते हैं बोर्ड एग्जाम में। तो देखिए सुनिए क्या है आंसर। तो फ्रांसीसी दार्शनिक, फ्रांसीसी या दार्शनिक भी थे, ठीक है, फ्रांस के रहने वाले थे कौन, अंटस्ट लेनन जी। और ये क्या किए उन्नीसवीं शताब्दी में महाराष्ट्र राष्ट्रवाद की व्याख्या की, राष्ट्रवाद की व्याख्या की। रेनन ने राष्ट्रवाद की एक नई, एक नई और व्यापक परिभाषा दी थी। इन्होंने एक नई और व्यापक परिभाषा दी जि, जिसके अनुसार राष्ट्र एक बड़ी और व्यापक एकता है, यानी कि इन्हीं की जो परिभाषा दी गई है उसी को हम लोग पढ़ते हैं और याद रखते हैं, ठीक है। तो राष्ट्रवाद की परिभाषा कौन दिए थे, तो अंतस्थ लेनन जी दिए थे। तो इन्हीं की परिभाषा जनत चलता है अभी। और पूछ सकता है एग्जाम में कि नई, आपको पूछ सकता है कि राष्ट्रवाद की नई व्याख्या परिभाषा किसने दी है? तो याद रखना अंतस्त लेनन जी ने, ठीक है। और अंतस्त लेनन जी कहाँ के रहने वाले थे? तो अब याद रखना फ्रांस के, फ्रांसीसी थे और यह एक प्रकार के दार्शनिक भी थे। तो आप लोग ये भी याद रखना, ठीक है। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, पूछता है, तो आप लोग स्क्रीनशॉट इसका भी मार लेना, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते हैं अगली क्वेश्चन की ओर। अगली क्वेश्चन थोड़ी सी लंबी है लेकिन समझना आप लोग समझ जाओगे यदि सुनोगे सही से, ठीक है। तो आप चलिए अगली क्वेश्चन कहती है, जर्मनी के एकीकरण के लिए बिस्मार्क ने कौन सी नीति अपनाई थी? तो सिंपल सी है, आपको ऑब्जेक्टिव पहले बना देता हूँ। यहाँ पे पूछ सकता है जर्मनी के एकीकरण में, एकीकरण में कौन नीति अपनाए थे? तो याद रखना बिस्मार्क जी ने अपनाए थे। ये हमारा ऑब्जेक्टिव हो गया। हम सब्जेक्टिव की ओर बढ़ते हैं। जर्मनी के एकीकरण के लिए बिस्मार्क ने कौन सी नीति अपनाई थी? तो चलिए हम लोग बिना टाइम गवाए हुए आंसर की ओर बढ़ते हैं। तो आंसर थोड़ा टफ है, ये सवाल थोड़ा पूछता भी है ज़्यादा, तो आप लोग सुनना ध्यान से समझ आ जाएगा। एक एक पॉइंट को आप लोग समझना, ठीक है। फ्रांस प्रसा और राजा, ठीक है, प्रसा का राजा विलियम प्रथम ने पर, क्या है, प्रख्यात राष्ट्रवादी और कूटनीतिज्ञ बिस्मार्क को अपना प्रधानमंत्री यानी चांसलर नियुक्त किया। सिंपल ये कि प्रसा का जो राजा था, और प्रसा का राजा कौन था? तो विलियम। और वो क्या किए, प्रसा का राजा विलियम जो थे ना, वो प्रथम, प्रथम राजा थे, ठीक है, प्रथम राजा थे कहाँ का? तो वो थे कहाँ का? तो याद रखना आप लोग जर्मनी का, ठीक है, कहाँ था? जर्मनी का। तो वो क्या किए, ये जो कौन थे? तो याद रखना आप लोग, ये बिस्मार्क जी थे ना, तो बिस्मार्क जी, बिस्मार्क को क्या किए, वो प्रथम प्रधानमंत्री बना दिए थे, प्रथम प्रधानमंत्री बना दिए थे, ठीक है। चांसलर के रूप में उनको प्रधानमंत्री पर नियुक्त कर दिया था। किसने किया था? तो विलियम जी ने। और किसको किया था? तो बिस्मार्क को, ठीक है। तो हमारा पॉइंट यहाँ तक है, यहाँ तक समझ में अगर आप आगे आप लोगों को कमेंट करना, ठीक है। आप चलिए अगली पॉइंट है, अगले आगे आप लोग समझना। जर्मनी के एकीकरण के लिए बिस्मार्क ने रक्त एवं तलवार की नीति अपनाई, यानी रक्त एवं रोह की नीति अपनाई, ठीक है। तो आप लोग ये समझ लेना। देखिए याद रखना, जर्मनी के एकीकरण के लिए बिस्मार्क ने रक्त और तलवार की नीति अपनाई। यहाँ तक आप लोगों का क्लियर, आप लोग जरूर बताना। आप चलिए आगे, सबसे पहले बिस्मार्क ने नई आर्थिक सुधारों द्वारा प्रसा की स्थिति मजबूत की। मतलब जैसे ही वो प्रधानमंत्री बने, कौन? तो बिस्मार्क जी। उन्होंने क्या किया? तो सबसे पहले उन्होंने सबसे पहले एक नीति अपनाई, ठीक है। सबसे पहले बिस्मार्क ने आर्थिक सुधार करी, यानी कि वहाँ की जनता की सुधार करिए, वो प्रसा की स्थिति मजबूत की। प्रसा की स्थिति क्या की? तो मजबूत कर दी। और उसके बाद उन्होंने क्या किया, इससे सैनिक सैनिक शक्ति जो था उसको दृष्ट हुई, सैनिक शक्ति जो थी ना दृष्ट हुई उनके कारण, ठीक है, मजबूत हो गई। दृष्ट का मतलब है मजबूत हो गई थी। और उसके बाद समझना यहाँ तक आप लोगों का क्लियर है, आप लोग कमेंट करना। अब है प्रसा के एकीकरण के लिए उसने डेनमार्क, ठीक है, डेनमार्क चूंकि ऑस्ट्रेलिया तथा फ्रांस के साथ युद्ध किया, यानी क्या किया उन्होंने, उन्होंने जर्मनी की एकीकरण के लिए, मतलब जर्मनी में ही पड़ता था कौन कौन सा देश, तो पड़ता था ऑस्ट्रेलिया, डेन डेनमार्क, प्रसा, सब वहीं पड़ता था। तो वो क्या किया, अपने देश में ही क्या किए, तो उन्होंने युद्ध शुरू कर दिया। ये जर्मनी के एकीकरण के लिए उन्होंने युद्ध कर दिया। किनके किनके बीच? तो डेनमार्क, ऑस्ट्रेलिया तथा प्रशा के बीच उन्होंने युद्ध कर दिया। इसके परिणाम स्वरूप इसके परिणाम जैसे मतलब जैसे युद्ध शुरू हुआ तो यूरोप के नक्सल पर एकीकृत जर्मन राष्ट्र का उदय हो गया। जैसे ही मतलब वहाँ पर युद्ध शुरू हुआ तो वहाँ पर युद्ध शुरू होते ही नक्सली जो व्यक्ति वहाँ के थे वो सभी क्या किए, जर्मन राष्ट्र का वहाँ पर उदय कर दिया, उन्होंने जर्मन राष्ट्र वहाँ बना दिया। तो सिंपल से हमारे ये पॉइंट थे, आप लोगों को समझ आया या नहीं कमेंट करना, ठीक है। हमने छोटे छोटे करके आप लोगों को समझाया। ये क्वेश्चन कितना नंबर था, तो ये दस नंबर सवाल था और काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल होता है, पूछता है वीवीआई करके आप लोग नोट कर लेना, ये सब सवाल एकदम निश्चित है पूछता है, ठीक है। तो आप लोग यदि सुने होंगे मेरी बात को तो आप लोगों को समझ में आया होगा, क्योंकि मैंने छोटा छोटा करके आप लोगों को समझाया है, तो समझ में आ जाना चाहिए। आप लोग कमेंट करना आया या नहीं, ठीक है। और आप लोग स्क्रीनशॉट मार लेना, सुनते जाओ मेरी बात को और एक बार नोट कर लेना बुक नोट बुक में, और नोट करने के बाद आप लोग एक बार इसको पढ़ना तो और भी अच्छी तरीके से आप लोगों को याद हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए हम लोग बढ़ते हैं ग्यारह नंबर सवाल की ओर। ये सब सवाल थोड़ा लंबा लंबा है लेकिन पूछता है सवाल, इसलिए मैं करवा रहा हूँ, एकदम इंपॉर्टेंट सवाल ये सब है, दिव्या सवाल आप लोग कर सकते हो। अब बिस्मार्क के कार्यों की चर्चा करें, बिस्मार्क की कार्यों की चर्चा करना मतलब सिंपल से, तो मैंने अभी पढ़ाया ना पिछला क्वेश्चन दस नंबर जो बताया, तो सिंपल से उसी प्रकार से लिखना है कि बिस्मार्क क्या थे, क्या किए थे, कहाँ के रहने वाले थे, उन्होंने किस प्रकार की नीति अपनाई, तो उसी प्रकार से बताना है। तो चलिए हम लोग बताते हैं, सिंपल सी है। जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की क्या थी महत्वपूर्ण भूमिका थी, ये तो हमको याद ही है। जर्मनी का एकीकरण कौन किया था, तो बिस्मार्क ने किया था, तो उनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। यहाँ तक क्लियर है। आप चलिए, वह विख्यात राष्ट्रवादी और कूटनीतिज्ञ थे, यानी वह अपने राष्ट्र के प्रति अच्छी भावना नहीं रखते थे, विषम एकदम खराब भावना रखते थे, ठीक है, अपने देश के प्रति। और उसके बाद आप लोग यहाँ तक क्लियर, आप लोगों का अब आगे समझना, फ्रैंकफर्ट संसद में उसने भाग लिया था। फ्रैंकफर्ट का जब संसद हुआ था, ठीक है, तो वहाँ पर भी उन्होंने भाग लिया था। कौन लिया था, तो बिस्मार्क ने लिया था। यहाँ तक के लिए आप समझना कि वे रूस और प्रसा में राजदूत भी रहे, यानी कि वे रूस, रूस और प्रसा जो था ना देश, वहाँ पर भी वो राजदूत बनकर रहे थे, राजा का दूत बन के, ठीक है, राजा को समाचार सुनाने वाला कह सकते हो, वो बनकर भी रहे थे। यहाँ तक के लिए आप लोगों को आप समझना, अठारह सौ बासठ में वह प्रसा का चांसलर बना था। कब बना था, तो पूछता है ऑब्जेक्टिव टाइप में, आ, तो बिस्मार्क ने कहाँ प्रसा का पूछता है कि बिस्मार्क प्रसा का चांसलर कब बना था, तो याद रखना अठारह सौ बासठ ईस्वी में, ऑब्जेक्टिव टाइप में भी पूछता है, ठीक है। अब आप लोग समझना, इसके बाद, इसके बाद समझना आप लोग ध्यान से, ठीक है। यहाँ तक हमने क्लियर कर दिया। यहाँ तक आप सवाल है, सर्वप्रथम बिस्मार्क ने प्रसा की आर्थिक और सैनिक शक्ति क्या की थी, दृष्टि की रेंज मजबूत बनाई थी। जैसे ही वह जर्मनी का क्या बना था, बिस्मार्क प्रधानमंत्री बना था, तो वैसे ही उन्होंने क्या किया, प्रसा और सैन्य सेवा जो शक्ति थी, सैन्य शक्ति, उसको मजबूत कर दिया। तो उसके बाद आप लोग समझना, तत्पश्चात उस, उसने डेनमार्क अठारह सौ कितना है, चौंसठ, ऑस्ट्रेलिया अठारह सेडाओं का युद्ध किया। सिंपल सी है कि मैंने बताया था ना किस किस देश में युद्ध होता हुआ था, तो जैसे ही मतलब वो अपने देश में ही, एक जर्मनी में ही क्या किया, डेनमार्क नामक जो शहर था, ऑस्ट्रेलिया तो जो था वहाँ पर क्या किया, तो डेनमार्क में क्या था अठारह सौ चौंसठ में युद्ध, और ऑस्ट्रेलिया में क्या था अठारह सौ छियासठ में सेडाओं का युद्ध। तो इस प्रकार से आप लोग याद रखना, ठीक है। ये हमारी थी कितनी नंबर क्वेश्चन, तो क्वेश्चन थी हमारे ये ग्यारह नंबर, और सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट और टफ है, तो आप लोग इसको नोट करके जरूर रखना। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है और पूछता है सवाल, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर जो है ना आपका ये, ये किसमें हिस्ट्री में फर्स्ट चैप्टर जो आपका है इससे काफ़ी सवाल पूछता है, ठीक है, काफ़ी सवाल बोर्ड एग्जाम में आता है, तो आप लोग इसको याद रखना, क्योंकि इसमें से देखिए पांच बुक होता है SST में, पांच बुक होता है SST में, तो उसमें से मैं आपको बता दूं पांच बुक में से सबसे पहला जो हिस्ट्री आपका है ना, इसी से करीब तीस नंबर का सवाल आ जाता है। यानी आप लोग कह सकते हो कि पांच बुक है, पांच बुक्स में से तीस नंबर आ रहे हैं, यानी कि कितना परसेंटेज आ रहा है, तो तीस परसेंट, तीस परसेंट जो क्वेश्चन है इसी बुक से आ रहा है, तो आपको इसको पढ़ना ही चाहिए, ठीक है। तो हमारा ये क्वेश्चन था ग्यारह नंबर, आप, आप लोग स्क्रीनशॉट मार लेना है इसको, ठीक है। एक ग्यारह नंबर सवाल था, क्लियर हो चुका है हमारा, आप लोग नोट भी करते जाना। आप चलिए हम लोग बढ़ते हैं, और इसी में थोड़ा सा है सिद्धांत का मैंने बताया नहीं, तथा फ्रांस में भी हुआ युद्ध हुआ था। कहाँ हुआ था? फ्रांस में भी युद्ध हुआ था। कब हुआ था? तो अठारह सौ सत्तर में हुआ था। इस युद्ध का नाम क्या था? तो सिद्धांत का युद्ध नाम था, ठीक है। सिद्धांत को पराजित कर जर्मनी एकाएकीकरण होता, यानी तीन देश को हराया, किस किस को? फ्रांस, सिद्धांत, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया और क्या था एक तो इधर देख लेना आप लोग, एक था और क्या, तो एक था डेनमार्क। डेनमार्क यानी डेनमार्क में अठारह सौ चौंसठ में युद्ध होता, इसका नाम कुछ नहीं पड़ा था। और ऑस्ट्रेलिया में हुआ था युद्ध अठारह सौ छियासठ में, तो इसका युद्ध, युद्ध का नाम क्या था? सेदाओं का युद्ध, ठीक है, सेदाओं का युद्ध। और युद्ध हुआ था एक फ्रांस में, तो फ्रांस का युद्ध का नाम क्या था? तो इसका नाम था, ये अठारह सौ सत्तर में हुआ था, इसका नाम था सिद्धांत का युद्ध। ये जैसे ही युद्ध तो क्या हुआ, ये इन सभी देश को जैसे ही हराया और जर्मनी का एकीकरण कर दिया गया, ठीक है। तो आप लोग याद रखना। अब चलिए हम लोग बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। हमारे ये लास्ट क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। पहले क्वेश्चन आप लोग सुनना, इसमें दो टाइप का क्वेश्चन पूछता है। बारह नंबर सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो इसको नोट करना आप लोग पहले वीवीआई करके, ठीक है। आप चलिए आप लोग कॉपी कलम हो सके तो लख लो और उसमें नोट कर लो, ठीक है। आप सवाल कहता है इटली के एकीकरण में काउंट मतलब काबूर की क्या भूमिका थी। काउंट काबूर ऐसे होता है नाम, लेकिन काबूर ही दिया है। तो इटली के एकीकरण में कब काबूर की काबूर की क्या भूमिका थी उल्लेख करें। और दूसरा पूछता है इसी में काबूर की काबूर का संक्षिप्त परिचय दे। आपको दो सवाल पूछ सकता है, एक तो यहाँ से यहाँ तक पूछेगा इटली के एकीकरण में काबूर की क्या भूमिका थी, और एक सवाल पूछता है यहाँ से यहाँ तक काबूर की काबूर का संक्षिप्त संक्षिप्त परिचय दें। तो आप कुछ भी लिख सकते हो, मतलब दोनों सवाल देना, दोनों सवाल को याद रखना प्रश्नों को, और आपको आंसर में कोई भी सवाल दे आपको यही लिखना है, सिंपल सी यही। और यह सवाल एकदम पूछता है, निश्चित है, डेफिनेटली मैं कहता हूँ पूछता है, तो आप लोग इसे नोट कर लेना जरूर। तो चलिए हम लोग बिना टाइम गवाए बढ़ते हैं आंसर की ओर।
तो देखिए पहला आंसर जो हमारा कहता है क्या, तो उत्तर कहता है काबूल ने इटली के एकीकरण का राजनीतिज्ञ कहा जाता है। मतलब काउंट जी को आप लोग याद रखना, काबूल जी को ही इटली के एकीकरण का राजनीतिज्ञ कहा जाता है, क्योंकि वह राजनेता थे। कौन? काउंट काबूल जी जो थे वह इटली के, इटली का क्या था, राजनेता था, जिसके कारण उनका नाम क्या पड़ा, तो उनका नाम पड़ गया इटली के एकीकरण का राजनीतिक, यानी राजनीतिज्ञ उनका नाम पड़ गया। अब हम लोग यहाँ तक आप लोगों का क्लियर है, आप लोग हम बढ़ते हैं आगे। आप सवाल कितना है इसी में आंसर हुए 1850 में हुआ सार्दिनिया, ठीक है, सार्दिनिया के राजा विक्टर, सार्दिनिया के राजा विक्टर जो थे ना, विक्टर इमेनुएल का मंत्री एवं 1812 में प्रधानमंत्री बन गया। तो सिंपल सी है कि देखिए 1850 में हुआ साद क्या है, सार्दिनिया के राजा जो विक्टर, विक्टर, ठीक है, विक्टर एमेनुएल जो थे, विक्टर इमेनुएल का मंत्री, मंत्री भी बन गया था, यानी विक्टर इमेनुएल का मंत्री भी बना था। साथ में अठारह सौ बावन में जैसे ही 1850 खत्म हुआ, अठारह सौ बावन हुआ प्रधानमंत्री भी बन गया। तो सिंपल सी ये आप लोग याद रखना। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे उसने सैनिक और आर्थिक सुधारों द्वारा सार्दिनिया की स्थिति दृष्टि की, मतलब कि सैनिक जो वहाँ के सेना थे, जिसे आप लोग फौज कहते हो, तो उनकी सहायता से उन्होंने क्या किया, सार्दिनिया का जो स्थिति था उसको सुधारने का कोशिश किया। उसके बाद आप लोग याद रखना पेरिस शांति, ठीक है, पेरिस शांति सम्मेलन में उसने इटली के एकीकरण का प्रश्न उठाया था। जब, जब आप लोग याद रखना पेरिस में जब शांति चल रहा था, शांति यानी वहाँ पर जब लोकतंत्र में, ठीक है, लोकसभा में जब बात चल रही थी, तो उन्होंने क्या किया, पेरिस में जाकर उन्होंने इटली के एकीकरण का प्रश्न भी उठाया था। किसने उठाया था, तो काबूल जी ने उठाया था, ये याद रखना। अब आप लोग याद रखना अठारह सौ उनसठ में ऑस्ट्रेलिया को पराजित कर काबुल ने लोमाब्दी, लोमाब्दी पर आधा अधिकार कर लिया। मतलब कि उन्होंने अठारह सौ उनसठ ईस्वी में ऑस्ट्रेलिया को क्या क्या पराजित किया, ऑस्ट्रेलिया को, और वो काबुल जी जो थे ना वो लोमवादी पर क्या क्या अधिकार अपना जमा लिया। तो ये थी हमारी कितनी नंबर क्वेश्चन, तो बारह नंबर सवाल थी हमारी। और इसका, इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना, काफ़ी बार पूछता है सवाल यह। और बारह नंबर सवाल जो है ना काफ़ी टफ सवाल है, पूछता है एकदम निश्चित डेफिनेटली पूछेगा, तो इसको आप लोग भी करके नोट जरूर कर लेना। तो चलिए हम लोग क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं। आप लोगों को कैसा लगा क्लास कमेंट करके जरूर बताना। और अभी तक हमारे ग्रुप में आप लोग ज्वाइन नहीं हुए हैं तो मैं आपको ये नंबर दे देता हूँ, आप लोग इस पर कॉन्टैक्ट करना, six double zero nine six nine eight zero nine five. इस पर आप लोगों को मैसेज करना है, आपको हेलो सर लिख के भेजना है और लिख देना मैं क्लास टेंथ में हूँ, या मुझे आप क्ला ग्रुप में ज्वाइन कर दें तो मैं आपको ग्रुप में ज्वाइन कर दूंगा। और ग्रुप में ज्वाइन होने का आप लोगों को डेफिनेटली पता ही होगा, बहुत बच्चे जुड़े हैं, जो नहीं जुड़े हैं न्यू हैं उनको मैं बता दूं, वहाँ पे आपको फ्री में नोट्स जो है ना फ्री में प्रोवाइड किया जाता है। इंपॉर्टेंट नोट्स जितना भी होता है वहाँ पे फ्री में दिया जाता है, कोई फ़ी नहीं लिया जाता है, ओनली फ्री आपको दिया जाता है, ओनली फ्री। तो आप लोग ज्वाइन जरूर हो जाना, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहीं पे वीडियो को समाप्त करते हैं। आप लोग जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करना और एक शेयर में हर वीडियो में बोलता हूँ एक शेयर करके ही आप लोग जाया करें, तो एक शेयर आप लोग इस वीडियो को जरूर कर देना और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो कैसी लगी आज की यह क्लास आप लोग कमेंट में अपनी राय जरूर दें। चलिए आप तमाम दोस्तों को बाय बाय।